Welcome dear students, मैं शिवम और आप जुड़े हुए हैं JNVMaths के साथ। आज हम Indices And Surds चैप्टर का सेकंड पार्ट लेके आए हैं, यानी घातांक एवं करणी चैप्टर का दूसरा पार्ट लेके आए हैं, जिसके अंदर हम समझेंगे वही प्रश्न जो आपको होमवर्क में दिया था कि कैसे इसे किया जा सकता है। बहुत ही इजी है। सबसे पहले हमें हर प्र, हर पॉइंट के अंदर एलसीएम ले लेना है और इसे सॉल्व कर देना है। एलसीएम यानी लघुत्तम। लघुत्तम लेते टाइम हमें हर को एक जैसा बनाना पड़ता है, तो यहाँ नीचे क्यू है तो इसको क्यू लिख दीजिए। तो इस क्यू की इधर गुना हो जाएगी क्योंकि यहाँ पे वन है, तो ये आ जाएगा पी क्यू, और इस वन की इधर मल्टीप्लाई हो जाएगी तो ये तो हो गया वन, ठीक है, प्लस में वन, और इसकी पावर कितनी है, एम है, तो हम लिख देते हैं एम मल्टीप्लाई विद, इसे भी ऐसे ही करेंगे, P Q minus one upon Q और इस सारे की पावर एम। हमने क्या लिया है, एलसीएम लिया है। सभी को आता होगा एलसीएम लेना, अगर नहीं आता तो हमारी प्रीमियम मेंबरशिप से जुड़िए, यानी फुल कोर्स परचेज कीजिए, वहां पे हम आपको स्टेप टू स्टेप सारी चीज़ें सिखा देंगे। इसके बाद देखिए एलसीएम जैसे दो बटा तीन प्लस में तीन बटा दो है, तो इसका एलसीएम लेने के लिए हमें इन दोनों का मल्टीपल, कॉमन मल्टीपल लेना होगा, जैसे छः, ठीक है, तो दो तीन छः होता है तो इसकी तीन से गुणा, और तीन दूनी छः होता है तो इसकी दो से गुणा। हमने वही किया है, हमने इन दोनों को कॉमन मल्टीपल लिया है जो कि क्यू बनता है। क्या बनता है, क्यू बनता है, क्योंकि क्यू बड़ा वन क्यू, तो क्यू की इधर गुना कर देंगे, एक की इधर गुना कर देंगे, पावर वैसे ही रहेगी, ठीक है। अब आगे सेम ऐसे ही P Q plus one upon P, इस सारे की power M multiply with P Q minus one upon P और इस सारे की पावर एम। इस स्टेप को हमने क्लियर कर दिया, आगे तक हमने यहाँ इसको क्लियर कर दिया, ये सॉल्व कर दिया। क्या ले लिया, एलसीएम ले लिया। बहुत ही आसान है एलसीएम लेना, ठीक है। अच्छा, जब एलसीएम ले लेंगे तो नेक्स्ट स्टेप आ जाता है, और नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करेंगे, अलग अलग कर लेंगे इनको। जैसे पी क्यू प्लस वन और इस की पावर एम, नीचे क्या था, क्यू था, इसकी पावर एम, ठीक है, गुणा में पी क्यू माइनस वन इसकी पावर एम बटा में क्यू की पावर एम, ठीक है, इसके बटा में पी क्यू प्लस वन ठीक है, बटा में पी, और इसकी भी एम और इसकी भी एम, प्लस या मल्टीप्लाई सॉरी, आगे क्या आ जाएगा पी क्यू माइनस वन इसकी पावर एम बटा में पी की पावर एम। इन दोनों को समझिए, ये क्यू की पावर एम है, ये भी क्यू की पावर एम है, और बीच में निशान किसका है, मल्टीप्लाई का है। किसका है, मल्टीप्लाई का है। जब भी गुणा करेंगे किसी भी संख्या, एक जैसी संख्या की पावर अलग अलग हो तो जब गुणा करेंगे उन पावर का क्या हो जाता है, जोड़ हो जाता है। मैंने बहुत बार बताया है, ठीक है। तो ये आ जाएगा m और m कितना होता है, दो एम होता है, q की पावर दो एम, यानी इसे ऐसे लिख सकते हैं पी क्यू प्लस वन की power m into P Q minus one की पावर एम बटा में पी क्यू की पावर दो एम, क्यू की पावर दो एम, और इसी हिसाब से ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा पी क्यू प्लस वन इसकी power m into P Q minus one इसकी पावर एम बटा में पी की पावर एम, ठीक है। ये फोर्थ स्टेप है, इसको सॉल्व करने के लिए इस पार्ट को हम ऊपर ले जाएंगे, और जब इस पार्ट को ऊपर लेके जाएंगे तो रकम ये पलट कर मल्टीप्लाई हो जाएगी। कैसे, देखिए P Q plus one power m गुणा में P Q minus m sorry one power m. अब एक चीज़ देखिए, मैंने ये लिख दिया, ठीक है, और ये जो है ना पी एम, ये जो नीचे नीचे था, ये थर्ड फोर्थ पार्ट जो है वो फर्स्ट पार्ट के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो ये आ जाएगा पी के पा, पी की पावर टू एम, क्या आ जाएगा पी की पावर टू एम, ये इसके नीचे था क्यू की पावर टू एम हमने लिख दिया, इसके गुणा में ये पार्ट आ जाएगा P Q plus one m into P Q minus one and m. Clear. ये रकम पलट कर इससे मल्टीप्लाई हो जाएगी, ये रकम पलट कर इससे मल्टीप्लाई हो जाएगी। इतना स्टेप किया है। ये क्या है, ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर है, क्योंकि गुणा है ना, जोड़ कहीं है नहीं तो कट कर सकते हैं। उत्तर आ जाएगा P की पावर टू एम बटा में Q की पावर टू एम, यानी P और Q को देखें तो टू एम यहाँ पे जो पावर है वो कॉमन है, तो टू एम को अलग निकाल लेंगे, यहाँ लिख देंगे P बटा Q, यानी इसे लिख सकते हैं P बटा Q की पावर टू एम, P बटा Q की पावर टू एम। ये बहुत ही इजी सवाल है, अगर आप अपने बेसिक को स्ट्रॉन्ग कर लें, अपने तौर तरीकों को सेम स्ट्रॉन्ग कर लें, तौर तरीके तो नहीं कह सकते इसमें, लेकिन आप अपने बेसिक को मजबूत रखिए, अपने फॉर्मूलों को याद करें।
सबसे ज़्यादा अहमियत होती है फॉर्मूले की, फॉर्मूले की, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा अहमियत होती है, जो फॉर्मूला जो अच्छे से रीड करता है, जो सवाल के साथ सीख जाता है, उससे रटाफिकेशन नहीं कहते, उसे कहते हैं कि वो सवाल के साथ समझ गया है कि इसको कैसे सोल्व करना है, ठीक है। रटाफिकेशन तो वो होता है जो याद करना होता है, भी फॉर्मूला याद कर लिया सर मैंने, याद कर लिया, ये याद करना क्या होता है, वो भी मैथ में। मैथ में तो कुछ नहीं होता याद करना, मैथ में तो आना या ना आना होता है, आने का मतलब है बेसिक स्ट्रॉन्ग। अगला सवाल, चार बटा तीन की पावर पाँच, चार बटा तीन की पावर पाँच, इसके बटा में डिवाइड में दिया हुआ है पाँच बटा तीन की पावर पाँच। अब कहोगे कि ये क्या है भैया, ये क्या दे दिया, बहुत ही अच्छा सवाल है। हम इसे लिख सकते हैं चार बटा तीन की पावर पाँच, या इसे अलग कर सकते हैं ऐसे चार की पावर पाँच बटा में तीन की पावर पाँच बटा में पाँच की पावर तीन बटा में तीन की पावर तीन। अब इस रकम को ऊपर लेके जाएंगे, और जब ऊपर लेके जाएंगे तो अभी हमने सीखा है कि रकम पलट जाएगी, गुणा में तीन की पावर तीन हो जाएगी और पाँच की पावर बटा में तीन हो जाएगी। तो ये तीन पावर है पाँच की, ठीक है, और ये चार की पावर पाँच है, तो ये दोनों तो कॉमन है नहीं, लेकिन ये तीन पावर है ना तीन की, इससे कट जाएगी और यहाँ पे कितनी बच जाएगी, दो बच जाएगी, तीन से तीन कट जाएगी। यानी इसे लिख सकते हैं चार की पावर पाँच गुणा में कुछ नहीं है तो वन ही है क्योंकि कट ही गया, बटा में ये तीन की पावर पाँच थी ना यहाँ पे, तो तीन से कटेगी तो कितनी रह गई, दो रह गई, गुणा में पाँच की पावर तीन रह गई, ठीक है। चार की पावर पाँच बटा में तीन की पावर दो, अब इसे सोल्व करेंगे, ठीक है, और जब इसे सोल्व करेंगे तो आगे ये बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, इसे सोल्व करते करते हमें समझ में आएगा कि इसको लिख सकते हैं चार की पावर पाँच, ये इधर बटा बटा भाग जो भी है हम सोल्व कर लेंगे, ठीक है। क्या पावर सेम थी इस सवाल की? जी, ठीक है, तो ये इतना आ गया। इसको बाद में मल्टीप्लाई करनी है, यानी चार की पाँच बार गुणा करनी है, तीन की दो बार गुणा करनी है, पाँच की तीन बार गुणा करनी है, और जो गुणा करने के बाद उत्तर आएगा वही आपका क्या होगा, आंसर होगा। तो मुझे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर भेजना है ताकि मैं अगला सवाल करवा सकूं, ठीक है। मल्टीप्लाई करनी है, चार चौके सोलह, सोलह चौके चौंसठ, चौंसठ चौके फिर चौके, फिर क्या तीन दूनी, सॉरी थ्री इंटू थ्री, ठीक है। तो ये मल्टीप्लाई करनी है, आपका आंसर आ जाएगा।
एक और सवाल है जो आपके एंट्रेंस एग्जाम में लगभग बा-, अ, कई बार पूछा गया है और इस सवाल को करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, समझना भी ज़रूरी है। कई बच्चे गलती कर देते हैं और गलती के तो पुतले हैं हम, है ना। Zero point four time zero, five time zero, one two three four five, five zero का मानक रूप कह दिया अभी ठीक है, इसको सेटअप करके दे दो, कैसे बनाएंगे, इसके ऑप्शन दिए हुए हैं, भैया बताओ क्या करना है इसमें। ठीक है, तो इसे सॉल्व करने के लिए हमें क्या समझना है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी, क्या समझना है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी। हमारे एंडिंग लास्ट पॉइंट जो है ना वो क्या है, फाइव है। हमें ऐसा कुछ करना है कि वो संख्या फाइव पॉइंट में आ जाए, फाइव मल्टीप्लाई में आ जाए, कैसे ना कैसे करके। जब फाइव मल्टीप्लाई में आ गया ना तो इसका सॉल्यूशन हो जाएगा, सॉल्यूशन हो जाएगा। अब इसे करने के लिए हमें क्या गिनना पड़ेगा, one two three four five and six, यानी ये सिक्स्थ टर्म है। अगर इसका दशमलव हटाएं तो इसे गुणा करनी पड़ेगी किससे, दस की पावर छः से। दस की पावर छः से इसको मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, तब इसकी गुणा हट सकती है। सही है ना? नहीं है, क्योंकि आप शुरू से सिक्स्थ क्लास से लगे हुए हैं कि 0.3 है तो बटा में लिख दीजिए 10, दशमलव हट जाएगा तीन बटा दस, क्योंकि एक छोड़ के है। अगर कोई भी संख्या ऐसी है 0.234 तो आपको स्कूल में सिखाया जीरो काटने के, इसको दशमलव को काटने के लिए तीन डिजिट है ना, तो तीन बार लिख दीजिए जीरो, हज़ार लिख दीजिए, दशमलव कट जाएगा, इसे दो सौ चौंतीस बटा सौ लिख, हज़ार लिख सकते हैं। तो यहाँ मल्टीप्लाई कैसे हो सकती है इसकी, इसको डिवाइड करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, one two three four five six and zero upon one two three four five six, यानी इन सिक्स नंबर से इसको क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। और जब सिक्स नंबर से डिवाइड करोगे तब अपना क्या है, सही नियम बनेगा और ये बन जाएगा पाँच बटा दस की पावर छः। कितनी बार जीरो है, छः बार है, तो पाँच बटा दस की पावर छः, यानी इसे जब गुणा में लिखोगे तो ये पावर ऊपर जाके क्या हो जाएगी, नेगेटिव। पिछली क्लास में हमने ये सीखा था, पिछली क्लास में हमने ये सीखा था। तो दस की पावर छः का भी आपके पास ऑप्शन आएगा, लेकिन अपने वो उन दिनों की बात याद कर लेना जब ये काम किया करते थे और आपको सरप्राइज्ड फील होता था, अरे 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 ये तो बहुत आसान है। तो अब आसान जो चीज़ें थी उसको भूल जाते हैं हम और बाद में गलतियां दोहरा देते हैं। ठीक है, तो गलतियां नहीं दोहरानी है, आराम से सूझबूझ के साथ इन सवालों को करना है। अगला सवाल, X की पावर तीन, x की पावर तीन और इस सारे की पावर दो गुणा में x की पावर चार अपॉन x की पावर दस इज इक्वल टू x की power p and find the value of p। भाई इंग्लिश मीडियम वालों आपके लिए भी है ये, ऐसी बात नहीं है। X की पावर p दी हुई है इज इसके इक्वल और कह रहा है कि फाइंड कर दीजिए ये p क्या होगा। सबसे आसान सवाल है, इसे सोल्व करना और भी ज्यादा इजी है क्योंकि हमें पावर को सोल्व करना है। ये कितना बन गया भाई, x की पावर छः बन गया, गुणा में x की पावर चार है, बटा में x की पावर दस है, बराबर में x की पावर p दिया ही हुआ है। तो ये छः और चार जुड़ जाता है, मैंने बोला था, बहुत बार करवा दिया भी सेम पावर अगर किसी भी संख्या की, किसी भी सेम नंबर की अलग अलग पावर है तो उनकी पावर की जब मल्टीप्लाई, उनको जब मल्टीप्लाई किया जाता है तो उनकी पावर का सम हो जाता है, जोड़ हो जाता है। तो वो यहाँ हो गया x की पावर दस बटा में x की पावर दस इज इक्वल टू x की power p is equal to x की पावर p। ठीक है, अब जब इसे सोल्व करेंगे तो अगला स्टेप क्या होगा, अगला स्टेप होगा, ये तो आ गया भैया, इससे इससे ये कैंसिल हो गया, one is equal to x की पावर p। अब वन हो गया तो p की पावर कितना हो गया, वन ही आ गया ना, रोम। यही तो मैं करवा रहा हूं कि कहां आप गलती करोगे, ये ऐसे भी सवाल अड़ जाता है। अब बताओ क्या होगा यहां पे, हमें पता है भी किसी भी नंबर की अगर पावर को जीरो लिखेंगे तो वो इक्वल टू क्या होगा, वन होगा। तो इस एक को हम मान लेते हैं कि माना इस एक की वैल्यू x की पावर जीरो ही है, तो मतलब ये एक भी है तो एक ही तो हो गया, ठीक है। x की पावर जीरो है तो ये इसके बराबर हो गया, तो p is equal to क्या हो गया, जीरो हो गया, यानी x की पावर जीरो कितना है, वन है। तो यहाँ पे लिख देंगे, अगर वैल्यू पूछ ले x की क्या है तो वन आ जाएगी, वैल्यू पूछ ले p की क्या है तो जीरो आ जाएगी। ठीक है, बहुत ही आसान सवाल है, इस क्लास की यहीं एंडिंग होती है, ठीक है। लेकिन नेक्स्ट क्लास में हम अगला चैप्टर करेंगे। लेकिन आप इस चैप्टर से जुड़े और भी रहस्य अगर जानना चाहते हैं तो फुल कोर्स परचेज कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है। हमारी मैथ की बुक को परचेज कीजिए, उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। डेली क्विज खेलिए, उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। और क्विज जो डेली के होंगे वो फ्री ऑफ कॉस्ट होंगे। आप अपना सिलेक्शन कीजिए, अपने फील्ड का सिलेक्शन कीजिए, आप कौन सा एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो जैसे ही आप उस फील्ड को भरेंगे ऑटोमेटिक आपको उस फील्ड के एंट्रेंस एग्जाम के सारे क्विज मिल जाएंगे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।